हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल डिस्ट्रिक्ट ज्ञान में। तो मेरिटोरियस संबंधी एक लेटर जारी किया गया है, तो जिसके संबंध में मैंने लास्ट वीडियो बना के अपलोड कर दी है और काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं उन्होंने देख भी लिए और काफ़ी सारे उनके मन में जो क्यूरी है या क्वेश्चंस हैं तो उसके रिगार्डिंग ये मैं दोबारा से एक वीडियो तैयार कर रहा हूँ। तो आपके जो भी क्वेश्चंस हैं उनका इस वीडियो में मैं आपको रिप्लाई करूँगा और कुछ बातें जो मैंने पिछली वीडियो में नहीं बताई हैं वो आज इस वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि जो इनकी वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट, उसका लिंक भी मैं इस बार डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां पर भी चेक कर सकते हैं, रेगुलरली आप देख सकते हैं कि क्या नई अपडेट है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा गया है मुझसे कि काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं वैसे तो, तो पहला जो क्वेश्चन एक जैसे मैं सबसे पहले बात करूंगा वो है कि क्या वेबसाइट पर ये जो लेटर है वो अपलोड हो चुका है या नहीं हो चुका है। तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं कि अभी तक इनकी तरफ से इनकी वेबसाइट पर कोई लेटर जो मैंने आपको इनका पब्लिक नोटिस बताया है वो अभी तक वेबसाइट पर अपलोड नहीं हुआ है। तो जल्द ही वो भी अपलोड हो जाएगा या उनकी तरफ से जो भी नई अपडेशन है वो यहाँ पर कर दी जाएंगी। तो यहाँ पर कुछ और भी क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट के, वो भी मैं क्लियर करूँगा यहाँ पे। सबसे पहले तो मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं और लगातार हमारी जो नई अपडेट आती है आप उसको देखते हैं, चेक करते हैं और अपने जो भी नई अपडेट आती है या आपके मन में जो क्वेश्चन होता है तो आप हमसे पूछ लेते हैं। तो यहीं पर मैंने कुछ स्टूडेंट के क्वेश्चन का जो स्क्रीनशॉट लिया है तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो इस स्टूडेंट ने पूछा है कि सर ग्यारहवीं क्लास के बच्चों को भी कल ही चूज़ करना है ये स्ट्रीम और स्कूल। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, hello sir, you said that the merit list is attached but I don't find it, can you please tell me how do I get it, please I request you to answer as soon as you can. तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सर अभी ऑनलाइन होगा सब कुछ, Counselling वगैरह भी, आ, सर मेरी लिस्ट कब आएगी इलेवेंथ की, सर इलेवेंथ की क्लास के लिए ये भी है तो क्या उन्होंने करना है। तो टर्न बाय टर्न मैं सारे क्वेश्चन आपको बताऊंगा। तो सबसे था कि ग्यारहवीं क्लास के जो बच्चे हैं क्या उन्होंने भी Station Choice करनी है, स्ट्रीम चॉइस करना है। तो मैं आपको एक बार फिर से लेटर को रिवाइज़ करूंगा, तो वहाँ पर आपको मैं क्लियर बताऊंगा कि वहाँ पर ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के किन स्टूडेंट्स ने कल Station Choice करनी है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि क्या सर यहाँ पर मैंने जो लेटर आपको बताई है वहाँ पर लिखा हुआ है कि merit list attach with, yes वहाँ पर लिखा हुआ है कि वहाँ पर Merit list भी अटैच है, बट जो लेटर है वहाँ पर आ, कोई भी Merit list अटैच नहीं है। तो मुझे लगता है कि वो भी जल्द ही इनकी तरफ से अपडेट कर दी जाएगी इनकी वेबसाइट पर या फिर अपलोड कर दी जाएगी। तो जल्द ही उनकी तरफ से भी जो Merit list है वो भी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी, या मुझे आ, कहीं से वो लिस्ट मिल जाएगी तो उसके रिगार्डिंग भी नई हुई एक वीडियो मैं ज़रूर आपको बनाकर दिखा दूंगा कि Merit list कौन सी है, कौन कौन से स्टूडेंट उस Merit list में आए हैं, क्योंकि जो Merit list होगी उसी बेस पर ही जो स्टूडेंट है अपना जो स्टेशन है वो चॉइस फिल करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो था आ, आ, सर अभी ऑनलाइन होगा सब कुछ, Counselling वगैरह भी। तो अभी फ़िलहाल इन्होंने Station Choice की डिमांड की है, तो Counselling क्या अलग से होगी या नहीं होगी अभी मैं ये नहीं कह सकता, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि जो स्टूडेंट हैं वो अपना जो स्टेशन है वो ऑनलाइन फिल करेंगे। तो अभी क्या उनका प्रोसेस है ये अभी मुझे अपडेट नहीं मिली है। तो जैसे ही ये अपडेट मिल जाएगी तो इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कि Counselling दोबारा होगी या नहीं होगी, क्या सभी प्रोसेस ऑनलाइन ही होगा। जैसे आपने Station Choice कर, कर लोगे तो क्या जो स्टूडेंट सेलेक्ट होंगे क्या उन्हीं को बुलाया जाएगा। तो ये जो भी नई अपडेट आएगी वो भी मैं आपको जल्द ही बता दूंगा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि सर Merit List कब आएगी इलेवेंथ की, तो ये भी मैं लेटर के ज़रिए आपको फिर से बताऊंगा कि Merit List इलेवेंथ की ट्वेल्थ की कब आएगी या इकट्ठे आएगी या नहीं आएगी, वो हम वहाँ पे रिव्यू करेंगे। तो एक और क्वेश्चन है, तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं वो यही है कि क्या ये प्लस वन के लिए भी है, क्योंकि उस लेटर में यही लिखा है कि जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं उन्होंने अपनी पिछली क्लास की जो स्ट्रीम है उसको सिलेक्ट करना होगा, जो प्लस वन में इलेवेंथ में जो स्ट्रीम है वही आपने सेलेक्ट करनी है। तो काफ़ी सारी जो बातें हैं वो ट्वेल्थ क्लास में ही लिखी हैं, तो इसीलिए काफ़ी सारे जो स्टूडेंट उनको ये डाउट है कि क्या ये इलेवेंथ क्लास के लिए होगी Station Choice या नहीं होगी, वो भी हम आप लास्ट में क्लियर करेंगे वो लेटर के ज़रिए। तो Station Choice for twelfth class, तो ये Station Choice twelfth class के लिए है लेटर के अकॉर्डिंग। तो सर जिन स्टूडेंट्स ने इलेवेंथ के लिए admission दी है वो भी कल फॉर्म फिल करेंगे, तो ये भी मैं आपको उस लेटर में ही बताऊंगा। तो सर जी ये लेटर ग्यारहवीं क्लास विच दाखला लैन लई है जां प्लस टू which, please ज़रूर दसियो। जी हाँ, मैं उस लेटर में भी भी क्लैरिफाई करूँगा कि ये इलेवेंथ के लिए है या ट्वेल्व के लिए है। तो सर जो स्टूडेंट्स ने प्लस वन के लिए admission लेनी है उन्होंने भी ये फॉर्म फिल करना है, जो Merit List आएगी या Counselling कब होनी है प्लीज़ रिप्लाई। तो अभी मैं वही बता रहा हूँ आपको कि जो Counselling होगी अब वो अलग से होगी या सारा प्रोसेस ऑनलाइन होगा, ये अभी अपडेट नहीं आई। तो अभी जो अपडेट है सिर्फ यही है कि आपने Station Choice करना है और किन स्टूडेंट ने Station Choice करना है वो जो Merit List में आएंगे उनने उन स्टूडेंट्स ने ही ये Station Choice फिल करनी है। तो stream sir stream choice of Station Choice plus one वालों के लिए भी है जिन्होंने प्लस वन में admission लेनी है। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट ने क्वेश्चन किए हैं मुझे यही क्वेश्चन किए हैं, तो इसीलिए मैं ये वीडियो दोबारा से अपलोड कर रहा हूँ कि आपको सारा मैं क्लैरिफाई कर दूँ, क्योंकि कुछ बातें जो मैंने वहाँ पे नहीं क्लियर की हैं जिसके कारण काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं उनको डाउट है। तो चलिए अब हम अपने लेटर की तरफ चलते हैं। तो एक बार मैं फिर से यहाँ पे बता दूँ कि अभी तक इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर ये लेटर या Merit List अपलोड नहीं हुई है। तो जैसे ही Merit List अपलोड होगी या उनकी वेबसाइट पर कोई अपलोड अपडेशन आएगी वो मैं आपको उसी टाइम ज़रूर अपडेट कराऊंगा। सिर्फ आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। और अब मैं क्लैरिफाई करता हूँ कि किन स्टूडेंट ने वहाँ पे जाना है और Station Choice फिल करनी है ऑनलाइन या नहीं करनी है। तो, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड द्वारा जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिज़ल्ट और टेंथ क्लास के जो रिज़ल्ट हैं उनके आधार पर मेरिटोरियस स्कूलों की ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की दाखिला लेने की मेरिट सूची तैयार की गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की जो मेरिट सूची है वो तैयार हो गई है, जो कि साथ अटैच की गई है। बट इस लेटर के साथ कोई भी मेरिट लिस्ट अभी अटैच नहीं है, हो सकता है वो अलग से लेटर आए। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की जो मेरिट सूची है उसको तैयार किया गया है और वो अटैच है। तो हो सकता है वो कल, जैसे आपको इस लेटर के अकॉर्डिंग 19 जुलाई का समय दिया गया है, तो हो सकता है कि कल इनकी तरफ से इनकी वेबसाइट पर अपडेशन कर दी जाए और मेरिट लिस्ट भी कल ही इनकी वेबसाइट पर अपलोड की जाए। तो इसलिए आप वेट करिए, जैसे मुझे कोई अपडेट आएगी या वेबसाइट पर कोई अपडेट आएगी मैं आपको ज़रूर अपडेट करवाऊँगा। तो इसके साथ ही मुझे कुछ सीबीएसई के स्टूडेंट हैं, उन्होंने भी क्यूरी की थी कि सर हमारा तो अभी रिज़ल्ट नहीं आया तो हम कैसे इसे कर सकते हैं, कैसे admission ले सकते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने क्लियर कट लिखा है कि जो स्टूडेंट सीबीएसई बोर्ड के साथ रिलेटेड हैं उनकी जो मेरिट लिस्ट आएगी वो प्रोविजनल होगी। दाखिले के लिए अगर वो शर्तें पूरी करते होंगे तभी उनको मेरिटोरियस स्कूलों में दाखिला मिल सकता है। तो इस तरह जो सीबीएसई के स्टूडेंट हैं उनको भी यहाँ पर क्लियर किया गया है। तो यहाँ पर जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे वो ही स्ट्रीम स्टेशन को चॉइस कर सकते हैं, तो उनकी मेरिट लिस्ट बनेगी, तो मेरिट लिस्ट में आने वाले स्टूडेंट ही जो Station Choice है वो कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जैसे लो मेरिट वाले हैं तो वो पहले स्टेशन जाके चॉइस कर सकते हैं। तो मेरिट लिस्ट में जो स्टूडेंट होंगे वही सिलेक्शन कर सकते हैं। तो उनको सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोबारा से मैं बता देता हूँ कि वहाँ पर आपको अपना एग्ज़ाम रोल नंबर फिल करना है और डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। उसके बाद आपने चॉइस ऑफ स्ट्रीम करनी है, आपने कौन सी स्ट्रीम में जाना है, arts, medical, commerce, non medical, जिसमें भी आपने जाना है वो सिलेक्ट करना है। और उसके बाद आपको पूरे पंजाब में जितने भी स्कूल्स होंगे, पूरे पंजाब में जितने भी मेरिटोरियस स्कूल होंगे उनकी लिस्ट मिल जाएगी, तो वहाँ से आपने अपने स्टेशन को, स्कूल को सिलेक्ट कर लेना है। तो इस तरह ये सारी बातें इस लेटर में बताई गई हैं। तो मैंने एक बार फिर से कोशिश की है आपको क्लैरिफाई कर दूं कि अब आप देख सकते हैं, दोबारा से बता रहा हूं कि जो इलेवेंथ और जो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं उनकी मेरिट लिस्ट तैयार हो चुकी है, जो साथ में अटैच है, बट अभी तक अटैच नहीं की गई है। जब भी आएगी हम आपको बता देंगे। तो अब कल तक आपको वेट करनी है, 19 जुलाई को वेट करिए आप। सुबह जब भी अपडेट आएगी वहाँ पे लिंक आ जाएगा, तो मैं आपको एक वीडियो के ज़रिए ज़रूर अपडेट करवा दूंगा। यहाँ पर उन्होंने मेरिट लिस्ट के बारे में जैसा लिखा है, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की मेरिट लिस्ट आएगी और स्टेशन जो और चॉइस को अपलोड करना है वो बारहवीं के लिए है या ग्यारहवीं के लिए है, वो भी मैं सुबह आपको एंड एग्जैक्ट क्लियर कर दूंगा। तो अभी आप वेट कीजिए, सुबह तक वेट कीजिए। तो वैसे तो इस लेटर के अकॉर्डिंग तो यही है कि दोनों क्लासेस की प्लस वन और प्लस टू की मेरिट लिस्ट तैयार है, तो उनको ही Station Choice की ऑप्शन मिलेगी। फिर भी सुबह इनकी जो वेबसाइट है वहाँ पर क्या अपडेट आती है, क्या लिंक आता है, वो हम सुबह आपसे डिस्कस करेंगे।
तो फ़िलहाल फिर भी अगर आपकी कोई क्यूरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो अभी आपकी जो Station Choice है वो 19 जुलाई से लेकर 21 जुलाई तक है। तो आ, कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे क्वेश्चन किए थे कि क्या सर Counselling में हमें डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, तो जो ऑनलाइन प्रोसेस है वहाँ तो आपने सिर्फ अपनी जो Station Choice है वही फिल करनी है। तो मुझे एक कमेंट भी आया था अभी कि सर मुझे कॉल आई है Counselling के लिए, तो अगर आपको भी कोई कॉल आई है Counselling के लिए तो आप भी हमें कमेंट सेक्शन में लिखिए, क्योंकि हो सकता है कि Counselling का शेड्यूल जो है वो वो भी बन गया हो तो आपको Counselling के लिए भी कॉल आ सकती है। तो इसलिए और भी कोई आपको जानकारी मिलती है या आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो फ़िलहाल आज की इस वीडियो में यही है। उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। मिलते हैं हमारी किसी और नेक्स्ट जानकारी वाली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।